Jai Maa Matangi. आज की वीडियो में हम आपको 10 महाविद्याओं में से एक देवी माँ बनाना दिखा रहे हैं, जिनका नाम मातंगी है। और इसके लिए हम यहाँ पर सबसे पहले डॉल का इस्तेमाल करेंगे। कोई भी डॉल ले सकते हैं आप, छोटी या बड़ी, बनाने का एक ही तरीका रहेगा। तो बाल हम यहाँ पर कट कर रहे हैं क्योंकि हम आपको पूरा makeover करके दिखाने वाले हैं। तो इसमें हम सबसे पहले बाल निकालते हैं और फिर यहाँ पर ग्रीन कलर हम कर रहे हैं। ये ग्रीन कलर जो हमने बनाया है वो ग्रीन एंड येलो कलर को मिक्स करके बनाया है, तो एक पैरेट ग्रीन का एक शेड आ जाता है, तो अच्छा सा। तो वो ऑल ओवर जो भी एक्सपोज पार्ट है उसमें हम अच्छे से कर देंगे। तो जब वो ड्राई हो जाएगा तो पेंसिल से हम यहाँ पर जो भी makeover हमें करना है, यहाँ पर जो makeover हम आपको कर कर दिखा रहे हैं वो Mahakaali सीरियल जो है उसमें जो पूजा शर्मा का मेकअप किया हुआ है वही हम आपको दिखाएंगे। उसी तरीके से मातंगी माँ का आपको स्वरूप दिखाएंगे। तो पहले हमने पेंसिल से सारी चीज़ें बना ली थी, फिर हमने मार्कर से कर लिया है और थोड़ा थिन पेंट ब्रश लेकर एक्रिलिक कलर्स से हम यहाँ पर पूरा makeover कर रहे हैं। लिप्स रेड कलर में कर रहे हैं, ब्लैक आउटलाइन पहले दे दी थी और फिर ये आलता दिखा रहे हैं रेड कलर से। और क्योंकि एक हाथ में आशीर्वाद देते हुए दिखाया गया है, ओम लिखा हुआ है, तो हमने वैसे ही लिखा है। जब इनर पार्ट वाइट पार्ट हमारा ड्राई हो जाता है तो हम यहाँ पर ब्राउन कलर कर देंगे और फिर वो ड्राई हो जाएगा तो फिर उसमें हम ब्लैक पेंट कर देंगे। तो थोड़ी थोड़ी और डिटेलिंग है जो हम आउटलाइन कर कर अच्छे से बिल्कुल वैसा ही makeover आपको करके दिखाने वाले हैं। तो थर्ड आई भी ज़रूर हमें बनानी है यहाँ पर। तो देखिए ऑलमोस्ट हमारा हो गया है, सारी डिटेलिंग भी अच्छे से। तो अब हेड पेंट कर देते हैं क्योंकि बेस हमें ज़रूरी है करना, अदरवाइज़ जो भी ग्रीन कलर है बॉटम में विग लगाने के बाद भी नज़र आएगा। तो पूरा हेड पेंट हम इसी ब्लैक कलर से करने वाले हैं। तो ये पूरा हो चुका है। जब तक वो सूखता है तब तक हम विग बना लेते हैं। तो विग बनाने के लिए हमें ऊन का इस्तेमाल करना होता है और एक स्टिक ले लेते हैं। तो एक पर्टिकुलर लेंथ हम ले लेंगे, जो उसी लेंथ के हिसाब से हमें सारे स्ट्रैंड्स कट करके रखने हैं और ऐसे स्टिक के अंदर डालना है और स्ट्रेच करना है, तो एक लूप जैसा बन जाएगा। तो ऐसे ही करते जाना है। सारे जो स्ट्रैंड्स हमने कट किए हैं वो हम यहाँ पर इसी तरीके से इसमें टाई कर देंगे और नॉट्स बांध देंगे। तो जब वो पूरा हमारा जितना भी हमें विड्थ चाहिए सेट हो जाएगा तो अब हम उसमें ग्लू लगा देंगे और अच्छे से ड्राई होने देंगे। जब वो ड्राई हो जाएगा तो हम इस तरीके से निकाल लेंगे और हम इसे टू पार्ट्स में कट कर देंगे, क्योंकि जो हम हेयर स्टाइल बना रहे हैं उसमें हमें टू पार्ट्स में ये कट चाहिए। तो अब जब पेंट ड्राई हो चुका है अच्छे से तो हम यहाँ सेंटर पार्ट में ग्लू लगा देंगे और एक पोर्शन को यहाँ पर स्टिक कर देंगे बहुत ही केयरफुली।
और दूसरा पार्ट में भी हम ग्लू, ये इंस्टेंट ग्लू है, हॉट ग्लू, तो एकदम चिपक जाता है। अगर आप कोई और ग्लू यूज़ करें तो आपको थोड़ी देर होल्ड करके उसे रखना पड़ेगा। तो दूसरा भी हम ऐसे ही चिपका देंगे। तो ये हमारे बाल अच्छे से बन चुके हैं और लेंथ भी बहुत अच्छी हमने वॉल्यूम रखी हुई है। और सिंदूर यहाँ पर लगा रहे हैं जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अब यहाँ पर हम ड्रेस बना रहे हैं क्योंकि हमने देखा कि रेड कलर की ड्रेस है, तो पहले टॉप बना लेते हैं। तो स्लीव्स को हम यहाँ पर चिपका रहे हैं। ये फ्रेंड्स चिपकाने का काम बहुत इंस्टेंटली हो जाता है और आप चाहें तो सुई धागे का काम भी कर सकते हैं अगर आपको आता है। अगर नहीं आता है तो ये सबसे इजी मेथड है, आप ये कर सकते हैं। हमने डॉल से रिलेटेड बहुत सारी वीडियोस बनाई हुई हैं, नवदुर्गा, दशावतार्स और और भी सभी भगवान जी। तो अगर आपको वो देखना है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। और जो आप देखेंगे कि कमेंट सेक्शन में जो सबसे पहला कमेंट है उसमें हमने एक पोस्ट पिन की हुई है, तो उसमें जो लिंक है उसे क्लिक कर दीजिए तो सारी भगवान जी की वीडियोस आपके सामने आ जाएंगी। और आने वाली वीडियोस को देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं बेल बटन के साथ, ताकि जब भी नई वीडियो आए तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। तो ये रहा, देखिए हमारा टॉप पार्ट बन चुका है, क्योंकि हमने जो कपड़ा इस्तेमाल किया है वो प्लेन है, तो उसको थोड़ा फैंसी दिखाने के लिए हम गोल्डन लेस का इस्तेमाल कर रहे हैं। अब ये जो बॉटम पार्ट हम बना रहे हैं लहंगा टाइप, तो उसमें भी आप देख रहे हैं हमारे पास कपड़ा बिल्कुल प्लेन है, तो हम लेस लगा रहे हैं नीचे बॉर्डर लाइन में ताकि वो थोड़ा सा अच्छा लुक, रिच लुक दिखाई दे। तो जब हमारा वो कपड़ा पूरा सेट हो जाए, जितनी हमने लेंथ ली है, तो हम पीछे की तरफ ग्लू लगाकर इसे सेट करेंगे आगे की तरफ को, और सारी जो फ्रिल्स हैं वो हम ग्लू से ही सेट करते जाएंगे। एज I said before कि आप सुई धागे से भी कर सकते हैं, बट हम यहाँ से आपको ग्लू से करके दिखा रहे हैं। फ्रेंड्स, आज की वीडियो का क्विज़ ये है, एज़ यूजुअल जो हम हर वीडियो में पूछा करते हैं और आपको बहुत अच्छे से रिस्पॉन्स भी आता है। तो आज की वीडियो का क्विज़ ये है, आपको हमें ये बताना है Maa Matangi का ग्रीन कलर क्यों होता है, बॉडी का क्यों वो ग्रीन कलर में है। तो थोड़ा सा डिफ़िकल्ट है, बट हाँ, जिन्हें नहीं पता है थोड़ा ब्राउज़ कीजिए, इधर उधर सर्च कीजिए, पता कीजिए और हमें कमेंट सेक्शन में बताइएगा। तो अब यहाँ पर वेस्ट बेल्ट का हम के लिए हम आप देखेंगे कि वीडियो में हम मोस्टली हम ऑर्नामेंट्स आपको लेस से ही बनाकर दिखाएंगे, क्योंकि लेस बहुत इजीली मार्केट में मिल जाती है। पहले मैं स्टोन्स यूज़ किया करती थी तो वो काफ़ी लोगों को नहीं मिल पाता था, तो ये तो बहुत इजीली मिल जाता है। तो इसी से ही हम सारे ऑर्नामेंट्स, जो वेस्ट बेल्ट है, हमारे बैंगल्स का हो गया, नेकलेसेस हो गया, मुकुट हो गया, वो सारी चीज़ें हम इसी से ही आपको दिखाएंगे। ये देखिए, अब हम नेकलेस बना रहे हैं, तो नेकलेस की शेप में हमें इसे कट करना होगा क्योंकि नेक थोड़ा राउंड होता है तो शेप देना ज़रूरी है। तो शेप देने के बाद यहाँ पर हम इसे अच्छे से चिपका देंगे। तो ये चिपक चुकी है।
और थोड़ा और ब्रॉड दिखाने के लिए गोल्ड पोर्शन ये यहाँ पर लगा देते हैं। अब नीचे की जो हमने देखा है शो में कि तीन मालाएँ ऐसी दिखाई गई हैं तो लेस को ही हमने पतला पतला कट कर लिया है और उसको तीन पार्ट्स में चिपका दिया है। अब कुछ स्टोन्स ये जो हमें बिंदी वगैरह में भी मिल जाते हैं, जो बिंदी लगाते हैं स्टोन्स उसमें भी मिल जाते हैं तो आप इजीली वहाँ से ले सकते हैं। और एक पार्ट ये देखिए लेस से ही कट करके हमने झुमकी दिखा दी है, उसी शेप में कट कर लिया है। और मुकुट हम यहाँ बना रहे हैं, लेस अलग तरीके की लेस ली है, उसको शेप में कट कर लिया है और यहाँ पर चिपका देंगे। मुकुट के आगे एक और पार्ट लगा हुआ है, उसका नाम मुझे नहीं पता, बट उसको भी हमने लेस की शेप में ही कट करके चिपका दिया है। और एक स्टोन ऊपर लगा हुआ है रेड कलर से, तो वो हम यहाँ चिपका देते हैं। चंद्र यहाँ पर हमने फॉयल से बना दिए हैं। अब बाजू को थोड़ा सा हमें इस तरीके से दिखाना है कि देवी माँ आशीर्वाद दे रही है, क्योंकि ये डॉल बहुत फ्लेक्सिबल है, हल्की प्लास्टिक वाली है, तो इजीली मुड़ भी जाती है। और नथ बनाने के लिए हमने जंप रिंग को बॉल चेन से कनेक्ट कर दिया था। अब हम बना रहे हैं जो देवी माँ के हाथों में रहते हैं, तो ये आप देखें कि स्कल स्कल के ऊपर एक तोता रहता है, पैरेट रहता है। तो हम पेपर के ऊपर हार्ड पेपर, जैसे हमारे इनविटेशन कार्ड्स वगैरह होते हैं, उस तरीके का कोई पेपर लेकर उसके ऊपर हम ड्रॉ कर लेंगे और फिर हम यहाँ पर कलर कर देंगे। तो पैरेट हमें बनाना है तोता, और एक स्कल जिसे खोपड़ी कहा जाता है उसको हम बना देंगे। हमने पेंट कर लिया है वाइट ताकि वो और रियलिस्टिक लगे, और थोड़ा पेंसिल से हम डिटेलिंग कर देंगे। और एक ये शस्त्र है, ये हम गोल्डन और वाइट कलर में इसे बनाने वाले हैं। पहले रफली पेंट कर दिया है, अब हम उसे कट कर देंगे। और डिटेलिंग के लिए हम थोड़ा सा आउटलाइन कर देंगे जिससे कि वो और भी अच्छा दिखेगा, और उसके बाद हम इसे कट कर सकते हैं। तो ये हमारा शस्त्र जो है दूसरा, वो भी बनकर तैयार हो गया है। अब एक हाथ में आप देखेंगे कि सितार जो रहता है वीणा, वो बनानी है, क्योंकि वीणा हम, हमें थोड़ी हल्की बनानी है, क्योंकि वो एक पीछे वाली जो बाजू है उसके ऊपर दिखाना है। तो हम एक सिंपली कार्डबोर्ड लेकर उस पर हमने कटिंग कर लिया है। अब उसमें ब्राउन कलर कर रहे हैं और इसे जब ये सूख जाएगा तो गोल्डन कलर से आउटलाइन दे रहे हैं। और अगर आपको टिप प्रॉपर वीणा देखना है तो आप हमारे सरस्वती माता की जो वीडियो है उसमें देख सकते हैं, हम उसमें बहुत अच्छे से और भी डिटेलिंग में दिखाया गया है। तो ये हमारी बन गई हैं। अब हम बना रहे हैं जो हमारी एक्स्ट्रा भुजाएँ हैं हमें दिखानी है, उसके लिए भी हम सेम पेपर का इस्तेमाल कर रहे हैं। और भुजाओं को ध्यान रहे कि ऑपोजिट साइड्स में हमें बनाना है। और जब वो बन चुकी हैं तो अब सेम कलर जो ग्रीन कलर हमने बॉडी में किया था वही हमें इसी में करना है। तो जब दोनों अच्छे से सूख जाएँगी तो जो हमने ब्रेसलेट के लिए लेस का इस्तेमाल किया था हाथों में, वही सेम यहाँ पर भी करना है, क्योंकि ये भी अंग ही है जो हमें दिखाना है।
तो दोनों हाथों में जब ये चिपक जाएगा तो जो हमने हाथों में जो शस्त्र बनाए हैं वो हमें चिपकाने हैं। तो एक हाथ में ये, एक हाथ में वीणा। तो अब आपको समझ आ गया होगा कि वीणा हमने इतनी लाइट क्यों बनाई है, क्योंकि अगर हम हैवी बनाएंगे तो वो हाथ में चिपक नहीं पाएगी और सेट नहीं हो पाएगी। तो हमने ये इस तरीके से दिखाई है। ये देखिए बिल्कुल हल्की है और अच्छे से सेट भी हो जाएंगी। अब इन्हीं जो हमारे ये भुजाएं हैं इनको पीछे की तरफ हमें ग्लू लगाकर अच्छे से सेट करना है। दूसरी भी हम ऐसे ही चिपका देंगे। तो ये यहाँ पर चिपक चुकी हैं और ये भी हाथ में यहाँ पर सेट करें, क्योंकि पेपर है तो बहुत जल्दी ही हमारा स्टिक हो जाता है। तो अब बनानी है हमें जो उनके गले में माला दिखाई गई है। आई होप मैंने सीरियल नहीं देखा है बट आई थिंक लेमन और कुछ पत्तों की माला है, बट यहाँ पर हम आ, मोती का इस्तेमाल कर रहे हैं। लकीली मेरे पास मोती थे येलो कलर में और ग्रीन कलर में, तो हम इस तरीके की माला यहाँ बना रहे हैं और टाई करके यहाँ पर पहना देंगे, तो जो कि बहुत ही सुंदर और रियलिस्टिक हमारी जो है Maa Matangi लग रही है। और ये नथ को भी हम चिपका देंगे तो हमारी देखिए Maa Matangi का स्वरूप बनकर ऑलमोस्ट तैयार हो चुका है। तो आई होप आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी, और पसंद आई है तो ज़रूर लाइक कीजिएगा, कमेंट सेक्शन में हमें बताइएगा, और ऐसी ही वीडियोस को देखने के लिए जिसमें हम आगे के और भी स्वरूप दिखाएंगे हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल बटन दबा दीजिएगा ताकि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिले। Thank you so much for watching, bye bye, take care.